दोस्तों, अगर आपको किसी भी शाखा में अगर खाता में अगर बीमा अगर ओपन कर दिया गया हो अकाउंट ओपनिंग के समय, तो अगर उसमें आपको लेटर लिखना हो तो किस तरह से लिखिएगा आप। यहाँ पर हम SBI अकाउंट का लिखे हैं, ठीक है। वैसे में आपको जिस अकाउंट का लिखना रहेगा उसी इसी सेम इसी टाइप से आपको लिखना होगा, लेकिन वहाँ पे जहाँ पे आपको इस लेटर में जहाँ SBI नज़र आएगा वहाँ पे आपको उस बैंक का नाम डालना है जिस बैंक में आपका खाता में बीमा खुला होगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम लेटर लिख चुके हैं, आप यहाँ पर देख लीजिए, हम पढ़ के सुना देते हैं। लिखा हुआ सेवा में श्रीमान शाखा प्रबंधक महोदय, यहाँ डी डी नंबर दस, ठीक है। यहाँ पर एड्रेस आपका जो रहेगा वो डालिएगा, है ना। उसके बाद विषय क्या है, बीमा बंद करने तथा बीमा का पैसा वापस से खाता में जमा करने हेतु, या आपका सिर्फ रहेगा बीमा बंद करने हेतु, तो बीमा बंद करने हेतु लिखिएगा, है ना। उसके बाद आगे चलिए, महाशय सविनय निवेदन यह है कि मैं रीना कुमारी, या फिर आपका यहाँ पर जो भी नाम रहेगा, ठीक है। फिर से पढ़ते हैं, महाशय सविनय निवेदन यह है कि मैं, मतलब आपका नाम होगा यहाँ पे, ठीक है, मेरा आपका जो भी अकाउंट होगा, ठीक है, खाता जो भी होगा उसका नाम, मतलब SBI हो, चाहे पंजाब नेशनल बैंक हो, चाहे बैंक ऑफ इंडिया हो, चाहे केनरा बैंक हो, ठीक है, उस अकाउंट का नंबर देना है तथा यहाँ पर सी I F number होता है वो आपको डालना है। उसके बाद है, ठीक है, मतलब अकाउंट नंबर और सी I F number है तथा मैं इस खाता का नया खाता धारक हूँ। अगर आप नया अकाउंट खुलवाए हैं तो नया बोलिएगा, और नहीं तो सिर्फ मैं इस खा मैं इस शाखा का खाता धारक हूँ लिखना होगा, ठीक है। मेरा अकाउंट में बीमा का पैसा काटा गया है जो कि मैं कोई भी बीमा नहीं करवाई थी, ठीक है। यहाँ पर आप कोई भी बीमा नहीं करवाए थे लेकिन बीमा का पैसा कटा है, इसलिए यहाँ पर लिखा गया है। लेकिन अगर आपको सिर्फ बीमा बंद करना होगा तो आपको लिखना है कि मैं चाहती हूँ कि मेरा बीमा जो मेरे अकाउंट से कट रहा है वो बंद कर दिया जाए, ठीक है। SBI में खाता खोलने वाले वाले की गलती के कारण मेरा अकाउंट मेरा अकाउंट मतलब खाता में पैसा काटा गया है, ठीक है। उसके बाद अतः आपसे अनुरोध है एवं विनती है कि बीमा बंद करने करे तथा मेरा पैसा पुनः से मेरे खाते में जमा करवाया जाए, ठीक है, ताकि मैं इस खाता से जुड़ा रहूं, मतलब लंबे समय तक इस खाते से जुड़ा रहूं, मतलब इस SBI अकाउंट से या फिर कोई भी जिस अकाउंट में होगा, है ना। उसके बाद लिखना है आपका आज्ञाकारी, उसके बाद आपका नाम देना है, यहाँ दिनांक मतलब डेट डालना है, उसके बाद हस्ताक्षर करना है, उसके बाद मोबाइल नंबर डालना है और अकाउंट नंबर जो रहेगा वो डाल देना है, ठीक है। तो ये था दोस्तों लेटर लिखने का तरीका। अगर आपको कोई भी अकाउंट में बीमा बंद करवाना है तो इसी तरह से लिखा जाता है। तो इस तरह के वीडियो के साथ में आपसे मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए के लिए गुड बाय।